स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel soft study पर। आज के इस वीडियो में आपके लिए class twelfth first chapter political science शीत युद्ध का दौर से इंपॉर्टेंट Objective Questions को लाया गया है और इस वीडियो के जितने भी क्वेश्चंस हैं सभी सिलेक्टेड हैं तथा वही क्वेश्चंस लिया गया है जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हैं। तो वीडियो को पूरा जरूर देखें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें, क्योंकि आपको इस चैनल पर जितने भी जो शॉर्ट लॉन्ग सभी तरह के क्वेश्चंस के कराए जाएंगे और पूरे एक्सप्लेनेशन के साथ। अभी करके देखिए आप ऑब्जेक्टिव को, अगर आप पहली बार चैनल पर आए हैं तो। चलिए देखते हैं हम लोग। शीत युद्ध का अंत कब हुआ? आपके पास ऑप्शंस हैं 1991 ईस्वी में, 1891 ईस्वी में, 2001 ईस्वी में या 2002 ईस्वी में। तो क्या होगा इसका राइट आंसर आपको बताने हैं कमेंट करके, क्योंकि आपको अगर ज़्यादा से ज़्यादा फायदा चाहिए इस वीडियो का तो आपको मेरे साथ ही आंसर कमेंट करना होगा। गलत हो या सही कमेंट कीजिए। हाँ, इसका राइट आंसर जो होगा ऑप्शन नंबर ए 1991 ईस्वी में। और यहाँ जो टर्म्स आया है शीत युद्ध, तो जानते हैं शीत युद्ध के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को। जितने भी क्वेश्चंस होंगे एडिशनल इन्फॉर्मेशन के साथ कराए जाएंगे। एकदम आपके एग्जाम के लिए 2 मार्क्स समझिए कि आपका ऑब्जेक्टिव करते करते आपका 2 मार्क्स भी क्या हो जाएगा, कंप्लीट कर जाएगा। 2 मार्क्स क्या, आपका 5 मार्क्स भी बन जाएगा। देखिए ना, शीत युद्ध क्या, तो शीत युद्ध का अर्थ होता है जब दो या दो से अधिक देशों के बीच ऐसी स्थिति बन जाए कि लोग कि लगे युद्ध होकर रहेगी, परंतु वास्तव में कोई युद्ध ना हो। इसमें युद्ध की पूरी संभावना रहती है, युद्ध की आशंका, डर, तनाव, संघर्ष जारी रहता है, लेकिन युद्ध नहीं होता है। इस तरह के जो, जो इस तरह का जो माहौल बनता है, इस तरह के माहौल को हम कहते हैं शीत युद्ध। तो आपको ये भी पॉइंट क्लियर हो गया होगा कि शीत युद्ध क्या होता है। आपके एग्जाम में भी क्वेश्चंस आते हैं कि शीत युद्ध क्या होता है, तो आपको याद रखने हैं, आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और क्या है टर्म्स कि ऐसा अमेरिका तथा सोवियत संघ के बीच हुआ था। शीत युद्ध जो हुआ था वो दूसरे विश्व युद्ध के समाप्त होते होने के बाद चालू हुआ था। दूसरा विश्व युद्ध जब समाप्त हुआ उसके बाद जो शीत युद्ध की शुरुआत हुई थी 1945 से 1990 तक शीत युद्ध चला था। और शीत युद्ध के टर्म्स के बारे में आप तो समझ ही चुके हैं। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद से अब तक की वैश्विक घटनाओं का अध्ययन समकालीन विश्व राजनीति के विषय है और इसी में शीत युद्ध क्या हुआ था, दू-, दूसरे विश्व युद्ध के बाद शुरू हुआ था। शीत युद्ध की जो शुरुआत हुई थी ये भी आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो द्वितीय विश्व युद्ध की समाप्ति के साथ ही शीत युद्ध की शुरुआत हुई थी, मैंने आपको बताया था। और शीत युद्ध का अंत जो हुआ था वो क्यूबा का मिसाइल संकट शीत युद्ध का अंत था, लेकिन इसका प्रमुख कारण सोवियत संघ का विघटन माना जाता था। यानी कि जितने भी क्वेश्चंस होंगे आपको एडिशनल इन्फॉर्मेशन के साथ ही कराए जाएंगे और उम्मीद है कि आपको समझ में आ रही हो। अगर नहीं समझ आ रही तो कमेंट कीजिए और अच्छा समझाने की कोशिश करेंगे, कमेंट कीजिए।
चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, बढ़ते हैं तब तक नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। वर्तमान में नाटो के सदस्य देशों की कितनी संख्या है? आपके पास ऑप्शंस हैं twenty, twenty three, twenty five या ट्वेंटी एट। तो क्या होगा इसका राइट आंसर आपको कमेंट करके बताने हैं। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी अट्ठाईस। वर्तमान में नाटो के सदस्य देशों की संख्या अट्ठाईस है। ये भी क्वेश्चंस आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो क्वेश्चंस को आंसर को याद रखिएगा। अब टर्म्स नाटो के बारे में जानते हैं, क्या होता है नाटो। नाटो जो पश्चिमी गठबंधन ने स्वयं को एक संगठन का रूप दिया। अप्रैल 1949 में उत्तर अटलांटिक संधि संगठन नाटो की स्थापना हुई। नाटो की स्थापना कब हुई ये भी आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। 1949 में उत्तर अटलांटिक संधि संगठन नाटो की स्थापना हुई थी। इसमें 12 देश शामिल थे। ये भी आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, ये भी ऑब्जेक्टिव में भी पूछे जाते हैं। यानी कि आपको मात्र इसमें लगेगा कि 20 ऑब्जेक्टिव कर रहे हैं, लेकिन 20 ऑब्जेक्टिव नहीं, आप 50 प्लस ऑब्जेक्टिव कर लोगे, देखना ना। चलो तो देखते हैं हम लोग। इस संगठन ने घोषणा की कि उत्तरी अमेरिका अथवा यूरोप के इन देशों में से किसी एक पर भी हमला होता है तो उसे संगठन में शामिल सभी देश सभी देश अपने ऊपर हमला मानेंगे। मतलब जितने भी संगठन में थे वो सभी देश क्या मानेंगे कि उन पर हमला हुआ है, ऐसा मतलब एक संगठन की घोषणा किया गया नाटो में। ये आपको याद रखने हैं। और नाटो में शामिल हर देश एक दूसरे की मदद करेगा। उद्देश्य था अमेरिका द्वारा विश्व में लोकतंत्र को बचाना। तो आप कॉन्सेप्ट को समझ चुके होंगे नाटो क्या था। चलिए बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कोई भी प्रॉब्लम हो आप कमेंट में कमेंट कीजिए, आपकी प्रॉब्लम को सोल्व किया जाएगा। मान लीजिए इस वीडियो में नहीं सोल्व हुआ, अगले वीडियो में सोल्व किया जाएगा, लेकिन आप प्रॉब्लम को ज़रूर से ज़रूर यहाँ पे कमेंट कीजिए। सोवियत संघ ने कौन सा सैनिक गुट बनाया? आपका ऑप्शन है नाटो, सीटो, सेंटो या वार्सा संधि। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, सोवियत संघ ने वार्सा संधि का एक सैनिक गुट बनाया था। और जो वार्सा संधि क्या थी इसके बारे में टर्म्स को हम लोग समझते हैं। तो वार्सा संधि का मतलब होता है कि सोवियत संघ की अगुवाई वाले पूर्वी गठबंधन को वार्सा संधि के नाम से जाना जाता है। जो अगुवाई वाले जो पूर्वी संगठन थे उन्हें क्या किस नाम से जाना जाता है? तो वार्सा संधि के नाम से जाना जाता है। ये आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है वार्सा संधि। इसकी स्थापना कब हुई थी? तो 1955 में हुई थी, 1955 में हुई थी। और इसका मुख्य काम क्या था? तो नाटो में शामिल देशों का यूरोप में मुकाबला करना था। वीडियो फास्ट लग रही होगी तो पॉज कर लीजिएगा आंसर बताने के लिए ना। तनाव शैथिल्य का दौर कब शुरू हुआ? और तनाव शैथिल्य का मतलब क्या होता है? रिलैक्सेशन ऑफ टेंशन, मतलब टेंशन से मुक्ति। तो आपके पास ऑप्शन है 1945 के बाद, 1960 के बाद, 1970 के बाद या 1980 के बाद। तो क्या होगा इसका राइट आंसर आपको कमेंट करके बताना है।
इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी 1970 के बाद। समझते हैं तनाव शैथिल्य उन्नीस सौ सत्तर के बाद क्या हुआ था। उन्नीस सौ बासठ में के क्यूबा संकट के बाद संयुक्त राज्य अमेरिका और सोवियत संघ के व्यवहार में आए परिवर्तनों को तनाव शैथिल्य या दितांत का नाम दिया गया। वही जो रिलैक्सेशन ऑफ टेंशन, टेंशन से रिलैक्स मिला। क्यूबा संकट के बाद शीत युद्ध के वातावरण में कुछ नरमी आई और दोनों गुटों में मध्य व्याप्त तनाव की भावना सौहार्द, सौहार्दपूर्ण व मित्रता की भावना में बदलने के आसार दिखाई देने लग गए। कुछ आवाज़ में आज परिवर्तन है क्योंकि अभी सुबह जो उठे तो कुछ आवाज़ में परिवर्तन हो गया है। तो चलिए, उम्मीद है कि आपको समझ में आ रही होगी। चलिए, वीडियो समझने से मतलब है, समझते हैं, क्लास तो नहीं ना रुकना चाहिए। पूर्व बनाम पश्चिम का संबंध से आशय किससे है, किससे है? तो आपके पास ऑप्शन है विश्व युद्ध से, शीत युद्ध से, तनाव शैथिल्य से या उत्तर शीत युद्ध दौर से। तो क्या होगा इसका राइट आंसर? तो फाइव का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, शीत युद्ध से। हम लोग किस चैप्टर के बारे में पढ़ रहे हैं? शीत युद्ध का दौर, तो शीत युद्ध से। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, गुट निरपेक्ष आंदोलन के संस्थापक कौन थे? आपके पास ऑप्शन है भारत के जवाहरलाल नेहरू, युगोल युगोस्लाविया के जोसेफ ब्राउस टीटो, मिस्र के गमाल अब्दुल नासिर और डी इनमें से सभी। गुट निरपेक्ष आखिर होता क्या है, तो इसके बारे में भी हम लोग जानेंगे। नीचे मैंने पॉइंट बनाया है और आपको इस क्वेश्चन का जो पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ सकते हैं या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर इसका लिंक मैं दे दूंगा पीडीएफ का, वहां से भी आप क्या कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं। और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। तो गुट निरपेक्षता, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इनमें से सभी। तो हम लोग समझते हैं टर्म्स गुट, गुट निरपेक्ष के बारे में। तो क्या होता है गुट निरपेक्षता? गुट निरपेक्षता का अर्थ होता है सभी गुटों से अपने को अलग रखना। गुटनिरपेक्ष आंदोलन शीत युद्ध के दौरान दो महाशक्तियों के तनाव के बीच एक नए आंदोलन ने जन्म लिया जो दो ध्रुवीय दो जो दो ध्रुवीयता में बंट रहे देशों से अपने को अलग रखने के लिए था, जिसका उद्देश्य विश्व शांति था। इस आंदोलन का नाम गुटनिरपेक्ष आंदोलन पड़ा। गुटनिरपेक्ष आंदोलन महाशक्तियों के गुटों में शामिल न होने का आंदोलन था, परंतु ये अंतर्राष्ट्रीय मामलों से अपने को अलग अलग थलग नहीं रखना था, अपितु इन्हें सभी अंतर्राष्ट्रीय मामलों से सरोकार था। क्या समझ में आया? तो यही गुट निरपेक्षता का अर्थ था कि मतलब सभी गुट से अपने आप को क्या रखना, अलग रखना। तो ये आपको याद रखने हैं। और गुट जो गुट निरपेक्षता की जो आंदोलन की स्थापना हुई थी, अभी आपने पढ़ा कि इनमें से सभी, तो जो सन 1956 में युगोस्लाविया के जोसेफ ब्रॉज टीटो, भारत के जवाहरलाल नेहरू और मिस्र के गमाल अब्दुल नासिर ने एक सफल बैठक की, जिसमें गुटनिरपेक्ष आंदोलन का जन्म हुआ। गुटनिरपेक्ष आंदोलन के संस्थापक नेताओं के नाम में इन्हीं लोगों का नाम आता है, जिनका नाम अभी आपके ऑप्शंस में था। तो ये भी आपको याद रखने हैं आपके एग्जाम के लिए। ये सब क्वेश्चन जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको पीडीएफ दे दिया जाएगा, आप वहाँ से इसको फुल्ली रिमेंबर कर लीजिएगा, क्योंकि आपका संडे का इसका टेस्ट लगाया जाएगा ना।
गुटनिरपेक्ष राष्ट्रों का पंद्रहवां शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ? और इस वीडियो में आपके लिए भी एक क्वेश्चन है, चलिए देखते हैं क्या मानो किस कितने नंबर पे आपका क्वेश्चन आता है। गुटनिरपेक्ष राष्ट्रों का पंद्रहवां शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ? आपका ऑप्शन है नेपाल में, श्रीलंका में, शर्म अल शेख में या डरबन में। तो सेवन का जो राइट आंसर होगा option number C, Sharm el Sheikh में। तो ये भी एक क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें, क्योंकि आपको इस चैनल पे जितने भी शॉर्ट लॉन्ग जितने भी Objective Questions होंगे सभी कराए जाएंगे, हर एक चैप्टर से चैप्टर वाइज चैप्टर वाइज कराए जाएंगे। तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो एट का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, गुटनिरपेक्ष राष्ट्रों के सोलहवें शिखर सम्मेलन में 120 सदस्य, 120 सदस्य देश उपस्थित थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, जो चलिए गुटनिरपेक्ष के बारे में जो यहाँ पर आया कितना, सोलहवें शिखर सम्मेलन। आपको सभी शिखर सम्मेलन के बारे में बताते हैं जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हैं। तो प्रथम गुटनिरपेक्ष सम्मेलन जो हुआ था उन्नीस सौ इकसठ में बेलग्रेड में हुआ, और इसमें कितने सदस्य शामिल थे, कितने देश, तो 25 देश, 25 देश। और चौदहवां, ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए, पूछा भी गया है एग्जाम में, तो जो ये बहुत इंपॉर्टेंट है इसको याद रखिएगा पक्का। चौदहवां गुटनिरपेक्ष सम्मेलन जो 2006 क्यूबा हवाना में 116 सदस्य देशों और 15 पर्वे, परे, पर्यवेक्षक देश शामिल हुए। तो ये भी आपको एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हॉटलाइन समझौते, समझौता कब हुआ था? आपके पास ऑप्शन है 1963 ईस्वी, 1964 ईस्वी, उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी, उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी। ये सब क्वेश्चंस आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो के जितने भी क्वेश्चंस हैं सभी क्वेश्चन सिलेक्टेड हैं, वही क्वेश्चंस लिया गया है जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो नाइन का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, 1963 ईस्वी में। हॉटलाइन समझौता का क्या उद्देश्य था? तो इसका जो मेन उद्देश्य था कि संयुक्त राष्ट्र और सोवियत संघ के इन दोनों के सरकारों के बीच संचार को गति देना और आकस्मिक परमाणु युद्ध की संभावनाओं को रोकना, इसीलिए बनाया गया था क्या, हॉटलाइन समझौता। ये भी आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, जी सतहत्तर का आशय दुनिया के किन देशों से है? आपके पास ऑप्शन है विकसित देश, विकासशील देश, विकसित एवं विकासशील देश या अविकसित देश। तो क्या होगा इसका राइट आंसर? आपके पास ऑप्शन है, देखिए ऑप्शंस को कमेंट कीजिए। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, विकासशील देश। नेक्स्ट ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस देश में सबसे पहले समाजवादी राष्ट्र कुल छोड़ा? तो क्या होगा राइट आंसर? ऑप्शन है युगोस्लाविया, पोलैंड, अल्बानिया या चीन। तो इसका जो इलेवन का जो राइट आंसर होगा option number A, Yugoslavia. Very important question है और शायद 2012 में इस क्वेश्चन को पूछा गया है आपके एग्जाम में, तो याद रखना है जी, बिल्कुल बिहार बोर्ड एग्जाम में।
किस देश ने नाटो में अमेरिकी नेतृत्व का विरोध किया? तो आपका ऑप्शन है ब्रिटेन, फ्रांस, जर्मनी, इटली। बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। और फ्रेंड्स, अगर आप इस चैनल पर नए हैं या आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो एक बार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि आपको इस चैनल पे जितने भी शॉर्ट लॉन्ग Objective Questions, जितने भी होंगे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस एग्जाम से जुड़ी, वो सभी क्वेश्चंस कराए जाएंगे। और वीडियो को शेयर जरूर करें ताकि अपने इस परिवार को क्या हो सके, बढ़ाया जा सके, हम लोग, हम लोग जितने भी हो सके फैमिली हमारा जो हो सके बढ़ सके। तो क्या होगा इसका राइट आंसर ट्वेल्व का? Option number B the right answer, France. याद रखना है आपको, आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सन 1953 ईस्वी में अमेरिकी राष्ट्रपति कौन बना? ये एग्जाम के लिए आपके इंपॉर्टेंट है, आप क्वेश्चंस बैंक में भी इस क्वेश्चंस को देख सकते हो। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शंस को आप देखिए, और इसका right answer option number B हो जाएगा आइजनहोवर। आइजनहोवर याद रखना है आपको। राष्ट्रपति रीगन ने किसको दुष्ट साम्राज्य कहा? तो ऑप्शन है सोवियत संघ को, चीन को, हॉलैंड को या इनमें से कोई नहीं। तो क्या होगा 14 का राइट आंसर? तो राष्ट्रपति रीगन ने हॉलैंड को, सी नहीं सॉरी, सोवियत संघ को कहा था दुष्ट साम्राज्य कहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एक बार फिर कर रहे हैं, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। ब्रेजनेव किस देश के राष्ट्रपति थे? ये भी आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ब्रेजनेव जो थे वो सोवियत संघ के क्या थे? तो वो राष्ट्रपति थे। ये भी आपको याद रखना है, आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, क्यूबा संकट किस वर्ष उत्पन्न हुआ? आपके पास ऑप्शन है वर्ष 1960, वर्ष 1961, वर्ष उन्नीस सौ बासठ या वर्ष उन्नीस सौ तिरसठ। तो क्या होगा इसका राइट आंसर 16 का? पता है तो बताइए। इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी उन्नीस सौ बासठ। आपके ऊपर क्वेश्चंस में भी आपको एक्सप्लेनेशन में इसको बताया गया था, तो आप अगर ध्यान दिए होंगे तो आपने सही बताया। तो चलिए इसका जो होगा क्यूबा मिसाइल संकट जो है वो क्यूबा एक छोटा सा द्वीपीय देश है जो कि अमेरिका के तट से लगा है। यह नज़दीक, यह नज़दीक तो अमेरिका के है, लेकिन क्यूबा का जुड़ाव सोवियत संघ से था और सोवियत संघ उसे वित्तीय सहायता देता था, मतलब पैसा का जो था, था वो मदद करता था। इसीलिए जो क्यूबा संकट था वो किस वर्ष उत्पन्न हुआ था, तो आपको याद होना चाहिए कितने किस वर्ष, तो option number C the right answer. C से कोरोना, कोरोना चल रहा है जी, लॉकडाउन है, घर में रहिए अच्छे से, अब तो अनलॉक चल रहा है ना। किस गुट निरपेक्ष सम्मेलन में नई अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक व्यवस्था स्थापित करने का प्रस्ताव पास किया गया? तो देखिए जो ये सब जो सिविक्स हुआ, Political Science हुआ, हिस्ट्री हुआ, ये सब क्वेश्चन जो होते हैं वो याद करने वाले होते हैं। इसीलिए मैं आपको पीडीएफ प्रोवाइड करता हूँ कि आपको वीडियो में जो होंगे वो क्लियर कंसेप्ट नहीं मिल पाएगा, तो आप क्या कर सकते हैं, आप इसको अपने पीडीएफ से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को याद कर सकते हैं। तो आप पीडीएफ को डाउनलोड कीजिए, ज़रूर से डाउनलोड कीजिए और पीडीएफ को पढ़िए। तो क्या होगा इसका राइट आंसर? आपका ऑप्शन है 1961 के बेलग्रेड सम्मेलन में, तो ऑप्शंस को पढ़िए।
हाँ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी 1963 1973 के एल्जियर्स सम्मेलन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 1941 में हिटलर ने किस देश पर आक्रमण किया? और इस क्वेश्चन को, इस क्वेश्चन का आंसर जानने से पहले आपको मैं बता दूं कि इस चैनल पे जो आपके लिए मतलब सभी क्वेश्चन शॉर्ट लॉन्ग तो कराया ही जाएगा, और जो बच्चे मतलब ज़्यादा अपना एक्टिवनेस दिखाएंगे उनके लिए भी मैं अलग से मतलब लाइव क्लास करूंगा। अब किस माध्यम से करूंगा, व्हाट्सएप से या फेसबुक पेज से, तो वो मैं बाद में बताऊंगा। लेकिन जो बच्चे ज़्यादा एक्टिव नज़र आएंगे उनके लिए अलग से क्लास की व्यवस्था की जाएगी। कब? तो एग्जाम के टाइम, अभी नहीं। तो आप लोग भी क्या, आप लोग आंसर ज़्यादा देने का कोशिश कीजिए और अपने दोस्तों को भी इस चैनल से जोड़िए। तो क्या होगा इसका राइट आंसर, ज़्यादा देर बात नहीं करेंगे। क्या होगा इसका राइट आंसर, सोवियत संघ पर, अमेरिका पर, या ग्रेट ब्रिटेन पर, या फ्रांस पर? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, सोवियत संघ पर। याद रखना है आपको 1941 में हिटलर ने सोवियत संघ पर आक्रमण किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अमेरिका ने 1970 तक किस साम्यवादी देश को संयुक्त राष्ट्र का सदस्य नहीं बनने दिया? आपका ऑप्शन है सोवियत संघ को, साम्यवादी चीन को, उत्तरी कोरिया को, या हंगरी को। तो क्या होगा इसका राइट आंसर 19 का, 19 का जो राइट आंसर होगा, समझिए कि आज के इस वीडियो का यही लास्ट क्वेश्चन है, क्योंकि 20 नंबर क्वेश्चन का आंसर आपको इस वीडियो का जो होगा स्ट्रीमिंग खत्म होने के बाद आपको कमेंट करके बताना है। और देखना चाहते हैं कि कौन जो है वो सबसे पहले इस जो 20 नंबर क्वेश्चंस का आंसर देते हैं, तो आपको 20 नंबर क्वेश्चंस का आंसर देना होगा। और उनका नाम जो होगा अगले वीडियो में एकदम फर्स्ट लाइन में एकदम शुरुआत में ही लिया जाएगा, किसने सही आंसर दिया था और सबसे पहले किसने दिया। तो 19 का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, साम्यवादी चीन को, साम्यवादी चीन को। और चलिए हम लोग 20 क्वेश्चंस की ओर बढ़ते हैं, बीसवां नंबर की ओर। वही क्वेश्चन जो है वो आपके लिए आज का क्वेश्चन ऑफ द डे है, तो इसका आंसर आपको बताना है कमेंट करके। शीत युद्ध का क्या कारण था? आपका ऑप्शंस नहीं है, आपको बताने हैं। तो चलिए जैसे ही वीडियो खत्म होगी आपको कमेंट करके बताना होगा। तो उम्मीद है कि आपको ये वीडियो समझ में आई होगी। अगर वीडियो समझ में आई होगी फ्रेंड्स, तो आप ही लोग अगर चैनल का सपोर्ट कीजिएगा तो चैनल आगे ग्रो करेगा। तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए ताकि और भी बच्चों को क्या हो सके, फ़ायदा मिल सके। आज कुछ क्या था, मेरी आवाज़ में कुछ मतलब कि कुछ प्रॉब्लम आ गई है, जिसके कारण जो आवाज़ है कुछ चेंजेज है। फिर भी उम्मीद करता हूँ कि आपकी जो मतलब वीडियो है वो समझ में आई होगी, क्योंकि क्लास तो रुकना नहीं चाहिए था, इसलिए मैंने क्लास करवाया। तो मिलते हैं हम हम लोग अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। अपना आप लोग टेक केयर कीजिए। चलिए चलिए चलिए, बिल्कुल, हाँ हाँ।
तो चलिए यहीं पे कमेंट कीजिएगा आप लोग जरूर से ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन का आंसर। हाँ सबसे पहले देखना चाहते हैं कौन करते हैं सबसे पहले। मिलते हैं हम लोग। और ये भी कमेंट कीजिएगा अगला कौन सा मतलब चैप्टर चाहिए। जैसे होता क्या है ना, आर्ट्स में बहुत सा चैप्टर है ना, बहुत सा बहुत सा सब्जेक्ट है ना, जैसे साइकोलॉजी भी है, होम साइंस भी है। तो आप लोग जिस जिस मतलब जिसके अभी ज़्यादा स्टूडेंट हैं चैनल पे, तो वही लोग कमेंट कीजिए, अपने अपने सब्जेक्ट को कमेंट कीजिए, तभी आपके सब्जेक्ट का जो होगा वीडियो बन पाएगा। हाँ चलिए ठीक है, तो मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। आप लोग अपने।